तो आज हम विदिशास्ट पर कुछ संग्छित विवरा लेकर रस्तुक कर रहे हैं जैसे कि परिच्छाएं एंसीक्यू परटन पर हो रही है तो जहां पहले विदिशास को बड़े ही विश्दत प्रूप में पढ़ा जाता था अब यहां पर इस बात को ध्यान में रखना होगा कि उन महत्पुर्ण बिन्दों को संग्षिप करके देखा जाए तो उसी प्रयास को थोड़ा देखिए कि कि कम समय में कितनी उप्यों की चीजों को निकाला जा सकता है तो सबसे पहले देखने करेंगे जो सबसे पहले दियान दिना कि बहुत सी इसमें विदिशास चुकी है जो परिभाशाएं भी आती हैं तो सभी पर भाशाएं याद करना संभव नहीं होता है लेकिन इतना आवसी जबूर है कि उन परिभाशाओं में कुछ खास शब्द प्रयोग किये जाते हैं इंग्रिश में जो की वर्ड्स हैं अगर उन्हें ध्यान रख लिया जाए और पूरी परिभाशा नहीं भी याद है तो में परिभाशा तो लिख की आईगी लेकिन किसन सबस्वाइब करने के नहीं करता है तो आप तो देखें सब्सेबसे परिखते हैं नेश्रला के वर्चानिक कुछ परभाशा है तो अल्पियंगी परभाशा बहुत फूची जाती है जिसमें खासियत क्या है कि अल्पिल की पर वहसा कितने बड़ी क्यों हो उसमें दो वार् कि एक तो नॉलेज और दूसरा साइंस जुरिश्पुडेश की परभाषा में जहां यह प्रयोग किया जाए कि विदिशास्त्र ज्यान है तो ज्यान है किस चीज़ का ज्यान है तो चीज़ आपको दिखाई पड़ती है डिवाइन और हुमन यानि दो सब्सक्राइब चीज़ आपको दोगे पूरी परभाषा नहीं भी याद है तो अल्पिन के अलावा अल-पियं अल-पियं इनके अलावा और कोई व्यक्ति नहीं है जो इस पेकारी परभाषा देता है कि विदिशास्त्र दैवी और मानीयों पीदियों का ज्यान है और साइंस किसका है जस् पुचित और अनुचित का विज्ञान है ये दो शग्द पूरे विदिशास आप पढ़ेंगे तो कोई अनुविक्त यूरिस्प्रेटर्स पे इसकी परवाशा नहीं देता है तो पहले सी बिलकुल क्लियर है कि कोई ऐसी परवाशा कोश्चन में आ जाती विकल में कि पूछा पूछा जाय स्टेटमेंट कि विदिशास दैवी और मानी विदियों का ज्यान है अब्दर्विंग आप थे इस्टू डिवाइन और अधियूमन और और विदियों की बारे में जो बात करते हों अल्पियन के लाबा और कोई गूष्रा नहीं है और यहां पर याद कर लिए अल्पियन प्राचीन विदिशास्त्रयों में है रूबन जूरिस्ट है विरास्पर है इसको ध्यानत मैं चाहिए तो आप यहां पर इस प्रवाशा आप याद रखेंगे कर अल्पियन में जो आपने देखा यहां बना लिए कालम अल्पियन आते हैं आपके साथ दो ही की नहीं करें रूखी मेंकरवं कश Ortho को अब स ид रोगे परिःभाश्यका है अक्सर हक्षिय आती हैinkora कि इनकी परभाशा बड़ंपरनें यह कहते हैं विदुके ज्यान का दार्शनिकप्ष्य है यानी फिलास्विकल इनकी परभाशा में की तर दर इनकी परभाशा में यूज क्या गया और किसी नहीं है तो ऑन सिंट तो फिलास्फिकल आस्पेट और किसी बिख स्पेर्च नोने यह जों न've घ्राख आपको दारशनिक पम क्टियोंगे किया को सब्सक्राइन एक रोंट रस्पर फिल्स grain तो आप इसको देख सकते हैं जैसे उसमें आप देखेंगे आस्टिन सामन केल संग और इस्टों इनकी परभाशाओं को देखेंगे और एक एलन को देखें इनकी परभाशा है याद करना मुश्किल पड़ता है सारी लेकिन समय कम हो तो कीवर्ट्स अगर इमाग में रख ले जाएं केवल अगर वह नोट याद है जैसे डिवाइन हो हीवन जैसे स इस फ्लॉस्पूटे को डिटा में जाते हैं सब्सक्राइब लिए फिलासफि वर्ड पर देखाई पडर जा में रिए 272 यह तो जो को फिलास्पी बताए लेकिन से फिलास्फी वर्ड नहीं उसके अनुने फिलास्फीकल आस्पेक्ट किया इसके दोनों ही अलग अलग है और यह पास्टिव लागे रेलेशन बोल रहे हैं जो फिलास्फी आफ पाजिटिव ना तो जो भी जूरिस फिलास्फी शब्द का प्रय क्लियर यहां पर दिवागवे रखें दूसरा सामन सामन की सबसे चीप पहचान है कि इनकी परिवाशा जो है यह कहीं भी और भी जहां अपनी एक अंसर्ट में भी बात करते हैं यह सिविल शब्द का बहुत प्रयोकरते हैं अधिकता तो यह जुरिस्पूटेंस को सब्सक्राइब सिविल दिखा हुआ है फर्सप्रिंस्पल सिविल लावर का प्रयोकरते जो इन प्रेभर क्या है नागरिक वीद के प्रथाम जैन्तों का विज्यान है तो जो सिविल वर्ड है अब यह सब्गा प्रयोग करता मिलें तो आपको केवल सामन दिखाए पड़ेंगे और कोई नहीं दिखाए पूरेंगा परभाशा भले आपको नहीं आधे लेकिन अब यह वर दिमाग रहे गए फिलास्पिया पासिटिव लाप सिविल सब्गा प्रय आज सक्राइब अंडिलिया अब केलशन की जो व्यृशास की प्रवाशा जैदा प्रैसलिंद्ब में नहीं ओती कोर्स में लेकिन केलशन की जो पहचान है वह दो शब्दों की जाती है यह नौर्म है नावल या नार्मेटीव शब्दों का प्रयोख प्रयोग करते ना या आए यार्की दो शब्दों का प्रयोक अबसर होता है तो इनकी जो विदीकिशास की प्रभाशा है इस दा हायर्कि आफ नार्मेटिव साइंस कि दो अकू दिखाई पड़ा है तुरंती नार्मेटिव नार्मेटिकी जो हंदी होती है कि मानात्मक होती है कि मानात्मक और है और घटी पन होता है अ कि विषयास मानात्मक संबंधों का अपशांद करना पड़ा नारिमेटिव साइंस नार में प्रवाशा में नार्मेट्यू शब्द का प्रयोग किया गया है तो निशन पॉच्छ आप के साथ जा सकते हैं हुआ अब प्रोवेसर को गिए ऑफ फ्रोवेश को देखिए प्रोवेश इस्टोन आफ इस्टोन जो है यह उसे इनकी खासियत है यह यह यानि वकी यानि इज वकील वकील सकता प्रयों दिखाई यह एकर वकील की का प्रयोग करता है विरिवेट्था तो अकेले जुरिस्पूडेश इस दिखाएं पड़ते हैं जुनिस्पुडेंज इस ती लाइर एक्ष्ट्रावर्जन टो अगर किसी भी प्रभास्टा में अगर लाइस वकील नहीं विर्शास वकीलों की बहिर मुपता है इस रायस एक्स्ट्रो वर्जन प्रयों किया जाता है वह केबल प्रोफेसर इस्टोन के दुरा किया जाता है और कोई नहीं करता है तो देखिए अनलेटल अप्रोफ में स्टिल फिलास्विया पासिटिव लाके साथ में पगड़ में उसी तरह से सामन्ड सिविल लाके संदर्म में जाने जाएगी के लिए आप नार्मेटिव रिलेशन को याद रखे उसी तरह से स्टोन जी के लिए आप जो है वकील शब्दिया हिंदी में और वह ना लायस एक्स्टो वर्जन से पैचाल लेगे पर वासा बहुत बड़ी बड़ी है नहीं याद कर सकते के वले की वर्ड के साथ अमने ध् लेका इन्होंने नौर्मेटिव साइस के लिए लिए का तो हालेंड फार्मल साइंस चब्का प्रयोग करते हैं कि यूश्पूरेंस क्या है फार्मल साइंस आप पासिटिव लाव पर वासा कुछ भी नायाद हो लेकिन अगर आप इस चब्द को ध्यान में रखेंगे की यह फार्मल खाना जैनी हिं 27 अलग हो जाती है कि अलग हो सकती है इंकलि को नहीं करता है और आखरी में इत जुकते हैं ये ऑढली की परभाशा काफी केली की तुकल कुछी जाती है प्रफेशर सी के dalकी इनकी अटारे प्रृएफ सिंथेस साइंटिविक सिंथेस वैग्यानिक संग्षिलेशन यह सब बड़ा इंपार्टेंट पर्भाशा कित्ती भी लंबी क्यों नहों किसी भी परिवाशा में अगर यह प्रयोग किया जाए शब्द की जूरिस्पृडेंस के संदर में कि जूरिस्पृडेंस कि तो आपको प्रवेसर करते हैं जिससे आप जान सकते की परवाशा इसमें दी है तो देखिए इसमें आपको बहुत ही शाड में जो परभाशा अब को बताई नेश्वलास से दो परवाशा है जिसमें आपने देखा अलपीन को अलपीन को आपने पहिचान लिया केवल नॉलिज और ग्यान है उसी प्रकार से जब आप सिस्वरों के पास गये देखने के लिए तो सिस्वरों के लिए आपने फिलासिफिकल शब्द को आपने ढूना यानि दार्शनी जुरिस्पुडिन्स के आहिं के अकॉर्डिंग ली फिलास्विकल आस्पेक्ट आप नाले जाफला वीद बश्रीन जुरोस्पुर्णस ता फिलास्विया पास्टीव ला के रिलेशन में पास्टीव लाग को ज्यादा भ्रह्म मत पढ़िए का प्रास्टीव लामेट इंग या जो डिवाइन ला होती है इस्वर के द्वारा प्रदफ है ठीक उसके आप देखना चाहेंगे कि प्रवाशा में अगर मिलें कि प्रवाशा है दूसरी और सब्सक्राइब कि आपको दिखाए पड़ेंगे जैसे जिरुस्पुडेंस प्रिंसिपल उसी तरह स्केल्शन की डिपिनिशन में नॉर्म मानात्मक संब्ध होगा अग्सक्राइब नार्मेटेव दिएशन नॉम्स में यहां कंद अग Specifically है वह फ्रवेशण सब्सक्राइब करते हैं जरुव कर्वाशार में प्रिंश या सकते हैं लास्न grac me सब्सक्राइब करते हैं तो आप इस व्याठ्थान में इन बातों को ध्यान रखें अगले व्याठ्थान में हम जो इनके द्वरा दी गई अवधार्णाय है या कुछ कुछ इस्टेट्मेंट है वो भुक्स है उनको शार्ड में करने का प्रयास करेंगे अगर झाल झाल झाल